जय श्री गुरुदेव। मित्रों, हम गुरु को लेकर तो बहुत बातें करते हैं। गुरु को लेकर हमारी धारणाएं, मान्यताएं सुनी सुनाई बातों पर आधारित होती है। वास्तव में गुरु और शिष्य का संबंध एक धागे से बंधा हुआ होता है। वो धागा जब तक समझ में न आए तब तक न तो गुरु बना जा सकता है, न ही शिष्य बना जा सकता है। गुरु और शिष्य के बीच में ये जो धागा है, यही वो कड़ी है जो गुरु को गुरु बनाती है और शिष्य को शिष्य बनाती है। यदि हमने उस कड़ी को नहीं जाना, उस रहस्यमयी शक्ति को, सत्ता को नहीं समझा जो गुरु और शिष्य के बीच एक अटूट बंधन की स्थापना करती है, तो फिर गुरु और शिष्य का जो पवित्र रिश्ता है वो सतही नाम का, कल्पना का रिश्ता रह जाता है। वो रिश्ता वास्तव में तब बनता है जब वो कड़ी मजबूत होती है और उस कड़ी के माध्यम से गुरु द्वारा शिष्य में उस महत्वपूर्ण दिव्य ऊर्जा का संचार होता है, जिस दिव्य ऊर्जा से गुरु गुरुत्व पद धारण करता है और शिष्य उस ऊर्जा को प्राप्त करके निहाल हो जाता है। हमने अनेक मार्गों में इस कड़ी के बारे में पढ़ा है। इस कड़ी को कहते हैं दीक्षा। दीक्षा की अनेक विधियां बताई जाती हैं, लेकिन दीक्षा विधि और वर्णन का विषय नहीं है। दीक्षा तो वो चीज है जो साधक को वास्तव में साधक बना देती है, साधक के जीवन को परिवर्तित कर देती है। ये एक पवित्र अनुबंध है। पूरे वीडियो को ध्यान से सुनिए, समझने की कोशिश कीजिए और यदि आप साधक हैं तो वास्तव में यह वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। कई गूढ़ और रहस्यमयी बातें इस वीडियो के माध्यम से हम तक पहुंचने जा रही हैं। गुरु और शिष्य के बीच में जो पवित्र अनुबंध होता है उसी को दीक्षा कहते हैं। किसी को हमने गुरु कह दिया, गुरु मान लिया, कोई मतलब नहीं यदि गुरु ने शिष्य को दीक्षा नहीं दी। और गुरु ने दीक्षा दे भी दी लेकिन गुरु में सामर्थ्य ही नहीं, और उस दीक्षा के माध्यम से, उस दीक्षा की छड़ी के माध्यम से गुरु अपने शिष्य को सामर्थ्य ही न दे पाया तो वो गुरु नहीं, सिर्फ एक पाखंडी है। गुरु और शिष्य के बीच में जब संबंध स्थापित होता है तो वो संबंध दैवी होता है, वो दैवीय योजना के अनुरूप होता है। गुरु अपनी आध्यात्मिक शक्ति और ज्ञान को शिष्य को ट्रांसफर कर देते हैं। इस दीक्षा का मतलब है शिष्य को अज्ञान और मोह के अंधकार से मुक्त करके आत्मज्ञान की ओर अग्रसर करना। शिवादि गुरु पर्यंतम पारंपर्य क्रमेण योग में, मंत्र शास्त्र में, तंत्र विद्या में, भक्ति में हर तरह के संप्रदाय में उन सब में दीक्षा का महत्व बताया गया है, लेकिन ज्यादातर संप्रदायों में दीक्षा महज एक परंपरा बनकर रह गई है, क्योंकि गुरु में सामर्थ्य नहीं कि वो अपने शिष्य में शक्ति का संचार कर दे, ताकि शिष्य अपनी बुद्धि से अतीन्द्रिय विषय को ग्रहण कर सके। लेकिन ऐसी सामर्थ्य इस धरती पर विरला गुरु हुई दे पाए हैं और दे पाते हैं। शक्तिमान गुरु के सामर्थ्य और शिष्य की योग्यता से इसका परिचय होता है। गुरु शक्तिमान है लेकिन शिष्य में योग्यता की कमी है तो समय लगता है। गुरु तब उस शिष्य की योग्यता को विकसित करते हैं, उसमें समय लगता है। शिष्य को लगता है कि मुझे कोई भी अनुभव नहीं हो रहा, लेकिन ऐसा नहीं, गुरु ने उसके ऊपर कृपा की है। वो अभी योग्यता विकसित करने के चरण में है। जैसे ही योग्यता विकसित हो जाएगी उसको अनुभव शुरू हो जाएंगे। लेकिन जिनको तत्काल अनुभव होने लगे तो समझ लीजिए कि गुरु में सामर्थ्य है और शिष्य में योग्यता है, और दोनों के मिलन से तत्काल शक्तिपात हो गया। यह विधि आज की नहीं है, यह विधि अनादिकाल से चली आ रही है। महेश्वर, सदाशिव, शिव इसके आदि गुरु हैं। भगवान शिव कहते हैं कि विद्या का बीज कभी नष्ट नहीं होता, और यदि हमारे गुरु में सामर्थ्य है तो ये शक्तिपात रूपी शंभु का प्रसाद हमें तत्काल मिल जाता है। जैसे टच करने से पारसमणि लोहे को सोना बनाती है, वैसे ही गुरु भी मलिन संस्कार वाले शिष्य को सुवर्ण सदृश शुद्ध बना देते हैं, कोयले को सोना बना देते हैं, ताकि वो अपना कल्याण कर सके। जो मणि है वो लोहे को कंचन कर सकती है, लेकिन गुरु का यह विशेष गुण है कि वे शिष्य को दिव्य स्पर्श मणि बना देते हैं। ऐसे शिष्य गुरु के द्वारा स्पर्श मणि बने हैं, वे औरों का भी मंगल कर सकते हैं। जब तक गुरु शिष्य को गुरु पद पर नहीं बिठाते तब तक कोई शिष्य गुरु नहीं हो सकता है। जैसे हमारे गुरुदेव श्री रामलाल जी सियाग गुरु कब बने? जब उनके गुरु बाबा गंगईनाथ का आदेश हुआ और बाबा गंगईनाथ ने गुरुदेव श्री सियाग जी को गुरुपद दिया तो उसके साथ पूरी नाथ परंपरा की, सिद्ध परंपरा की सारी शक्तियां उन्हें दे दी और उनके माध्यम से कार्य करने की सामर्थ्य दे दी कि जब तक तुम्हारी फोटो रहेगी और तुम्हारे मुंह से बोले जाने वाला मंत्र जिस भी माध्यम में उपलब्ध रहेगा उस भी माध्यम से साधक का शक्तिपात दीक्षा के माध्यम से कल्याण होता रहेगा। यह परंपरा महेश्वर के माध्यम से शुरू हुई और आज तक चली आ रही है। समय, काल और परिस्थिति के कारण भले ही यह मध्यम पड़ गई, लेकिन यह मिटी नहीं, यह धूमिल नहीं हुई, ये चलती रहेगी अनादिकाल तक।
अथ दीक्षां प्रवक्ष्यामि शृणुष्व कमलानने अस्य विज्ञान मात्रेण देवत्वं लभते नरः। इस दीक्षा से मनुष्य को दैव्य शक्ति प्राप्त हो जाती है। दिव्य ज्ञानम यतो तदा कुर्यात् पाप क्षयं ततः तस्मात् दीक्षेति सा प्रोक्ता सर्वतंत्रस्य सम्मता। दीयते परमं ज्ञानं क्षीयते पाप पद्धतिः तेन दीक्षोच्यते मंत्रे स्वागमार्थ बलाबलात्। दीक्षा शब्द में दी अक्षर दो अक्षर है जो दिव्य ज्ञान को देती है, जिससे हर तरह के पाप मिट जाते हैं, उसे दीक्षा कहते हैं। जो शिवजी की तरह समाधि देती है, आणव कर्मण मायिक तीनों मलों का नाश करती है, उसे दीक्षा कहते हैं। दीयते ज्ञान मर्त्य क्षीयते पाश बंधनम अतो दीक्षेत देवेशी कथिता तत्वचिंतके। ब्रह्म ज्ञान देने वाली, पाप और कर्म बंधनों का नाश करने वाली दीक्षा कहलाती है। मन और वाणी से, कर्म से हमने पाप का संचय किया है। कितने प्रकार के मल हमारे अंदर मौजूद है, उन सबको समूल रूप से नष्ट करने की सामर्थ्य यदि किसी में है तो वो दीक्षा है। प्रत्यक्ष विज्ञान फल देने वाली, द्वैत भाव और मन को लय करके अद्वैत में स्थित करने वाली, मुक्ति देने वाली यदि कोई शक्ति है तो उसको दीक्षा कहते हैं। और दीक्षा के कई प्रकार बनाए गए हैं। स्पर्श दीक्षा, दृग दीक्षा और मानस दीक्षा। गुरु अपने शिवहस्त से शिष्य को स्पर्श करके दीक्षा देते हैं, उसमें शक्ति का संचार करते हैं। दिव्य दृष्टि से गुरु देखे तो वो दृग दीक्षा कहलाती है और दिव्य दृष्टि से गुरु के माध्यम से शिष्य में वो शक्ति प्रवेश कर जाती है। सिद्ध गुरु के सत्य संकल्प के मनन से मानस दीक्षा होती है। दीक्षा से कुंडलिनी शक्ति जागृत हो जाती है। सब साधन स्वतः होते हैं, इसलिए डरने की कोई बात नहीं। यदि दीक्षा लेने के बाद, गुरु मंत्र लेने के बाद आपको स्वयं योग होने लगे, अपने आप क्रियाएं होने लगे, हाथ हिलने लगे, शरीर कंपित होने लगे, लोटपोट होने लगे, आनंद आने लगे, अश्रु की धार बहने लगे, भावों के वेग आने लगे, तो ये भूत प्रेत पिशाच का कार्य नहीं है, ये तामसिक शक्तियों का कार्य नहीं है, ये स्वयं शिव का काम है। शांभवी चैव शाक्ति च मांत्री चैव शिवागमे दीक्षोप दृश्यते त्रेधा शिवेन परमात्मना। क्रिया यासा तिरहिता देवी दीक्षा त्रिधा स्मृता। तीन प्रकार की दीक्षाएं बताई गई हैं, शांभवी, शाक्ति और मांत्री। लेकिन कहते हैं कि बीच का एक ऐसा काल आया कि ऐसे ऐसे संप्रदाय आए जिन्होंने दीक्षा की इस मूल पद्धति को विकृत कर दिया। चतुर्विधा तु सा दीक्षा ब्रह्मणा भाषिता पुरा क्रियावती कलावती वर्ण वेदमयी पुनः ताः क्रमेण च कथ्यन्ते सर्व संपत प्रदाशुभ। उस दीक्षा को ब्रह्मा ने पहले क्रियावती, कलावती, वर्णमयी और वेदमयी ऐसी चार प्रकार की कही। इसलिए जब साधक गुरुदेव सियाग से दीक्षा लेता है तो चार प्रकार से वो फलीभूत होती है। किसी किसी में क्रियावती दीक्षा फलीभूत होती है तो बहुत सी क्रियाएं होती है। किसी किसी में कलावती दीक्षा का उदय होता है तो कलाओं का उदय होता है। विविध प्रकार की कलाएं साधक के अंदर से प्रकट होती। कोई लेखक बन जाता है, कोई वक्ता बन जाता है, कोई गीत गाने लगता है। वर्णमयी और वेदमयी, जब वर्णमयी दीक्षा प्रकट होती है तो मंत्रों का सृजन होने लगता है और भी विविध प्रकार के गुणों का उद्घाटन होने लगता है। वेदमयी दीक्षा प्रकट होती है तो शास्त्रों का, ग्रंथों का, पुराणों का सार समझ में आने लगता है, रस समझ में आने लगता है। उसके अमृत को साधक ग्रहण करने के योग्य हो जाता है। सृष्टि का भेद खुल जाता है और किसी किसी साधक में चारों प्रकार की दीक्षा घटित हो जाती है। अब कितनी प्रकार की दीक्षाएं होती है? स्मार्त दीक्षा, मानसिकी दीक्षा, योग दीक्षा, चाक्षुषी दीक्षा, स्पर्श की दीक्षा, वाचिकी दीक्षा, मांत्री दीक्षा, होत्री, शास्त्री और अभिषेचिका। और जो क्रियावती, वर्णमयी, कलात्मा, वेदमयी, आणवी और शांभवी दीक्षाएं हैं वो भी कई प्रकार में कन्वर्ट हो जाती हैं। उनके भी कई छोटे छोटे स्वरूप दिखाई देते हैं, सामने आते हैं। वेदांत मार्ग में शांभवी दीक्षा दी जाती है। दर्शनार्थ स्पर्शनात् शब्दात् कृपया शिष्य देह के जनयेद्ध समावेशम शांभवम सही देशिकः। देखकर, स्पर्श से, वाक्य से ही शिष्य में अपने ज्ञान को देने की सामर्थ्य जिस गुरु में होती है वो वेदांत मार्ग में शांभवी दीक्षा दे सकता है। ऐसे शांभव शंभु पद प्राप्त कराने वाले शिव भावापन्न गुरु की कृपा से शिष्य कुछ भी नहीं करता, सब स्वतः होता है। गुरो रालोक मातृण भाषणात् स्पर्शनादपि सद्य सज्जायते ज्ञानम सा दीक्षा शांभवीमता। देशिकानुग्रहेणेव शिवया शिवता व्यक्ता कारणी सेयन्तु शांभवी दीक्षा शिवा देशस्य कारणी। चरण द्वय शंभूता शांभवी शीघ्र सिद्धिता। दिव्य ज्ञान मिलने लगता है, आत्म साक्षात्कार हो जाता है। जो शिव जी का आदेश करती है ऐसी दीक्षा को संभवी दीक्षा कहते हैं। इसके बाद योग दीक्षा होती है। शक्तिमान गुरु अपने सामर्थ्य से योग दीक्षा देते हैं या साधक की योग्यता से शक्तिमान गुरु का अनुग्रह प्राप्त हो जाता है और गुरु अपने अनुग्रह से साधक में मनचाहा परिवर्तन ला सकते हैं और साधक अपने समर्पण से, योग्यता से गुरु की सामर्थ्य को प्राप्त करके अपने आप में मनचाहा परिवर्तन ला सकते हैं। शाक्ति शक्ति भवा दीक्षा शक्ति श्री पर कुंडली तस्या प्राण विलोमेन प्रवेश पराशंभवे। गुरु की योग शक्ति से होने वाली ये शाक्ति दीक्षा है और शक्ति पराकुंडलिनी देवी है। गुरु का अनुग्रह से ये दीक्षा होती है। कुंडलिनी शक्ति के जागने से सब शक्तियों का भंडार खुल जाता है। शिष्य कुछ भी नहीं करता, स्वयं कुंडलिनी देवी सब क्रियाएं कराती है, जिससे शिष्य का प्राण सुषुम्ना में प्रवाहित होने लगता है। कुंडलिनी शक्ति प्राण के साथ ब्रह्म नाड़ी में प्रवेश कर जाती है, सहस्त्रार में परा शिव में संलग्न होती है, तब प्राण ब्रह्म रंध्र में लय हो जाता है। तभी गुरु का गुरु होना और शिष्य का शिष्य होना सार्थक होता है। अब समझिए कि यह दीक्षा होती तो क्या क्या होता है। आनंदश्चैव कंपोच्च बदो गुणाकुलेश्वरी निद्रा मूर्छा च भेदस्य षडवस्था प्रकीर्तिता दृश्यन्ते षड्गुणा प्रोते वेदनेन कुलेश्वरी वेदितो यत्र कुत्रापि तिष्ठेन्मुक्तो न संशय वेद दीक्षा करो लोके सद्गुरु दुर्लभ प्रिय शिष्योपि दुर्लभ तादृक् पुण्य योगेन लभ्यते न ददादस्य कस्यापि इत्याज्ञा परमेश्वरी। आनंद, कंप, उद्भव, घूर्णा, निद्रा और मूर्छा। आनंद होने लगे, कंप होने लगे, उद्भव होने लगे, घूमना होने लगे, घूमने लगे, निद्रा आने लगे, मूर्छा आ जाए तो समझ लेना कि वेद दीक्षा हो गई। और शास्त्र कहते हैं कि वेद दीक्षा देने वाला सदगुरु इस लोक में दुर्लभ है और ऐसे शिष्य भी दुर्लभ है जो पुण्य के योग से ही मिलता है। शक्तिपातानुसारिण शिष्यो अनुग्रह मर्हति यत्र शक्तिर्न पतति तत्र सिद्धिर्न जायते। शक्तिपात के अनुसार ही शिष्य अनुग्रहित होता है, जहां शक्ति का पात नहीं होता वहां सिद्धि नहीं हो सकती। योग विज्ञान कहता है कि जब शक्तिपात होता है तो तुम्हें ऐसे लक्षण दिखाई देंगे। देह पात स्थिता कंप परमानंद हर्षणे स्वेदो रोमांच इत्येतक्षपातस्य लक्षणम शिष्यस्य देहे विप्रेन्द्रा धरण्याम पति ते सति प्रसाद शांकर तस्य द्विजा सज्जात एव हि यस्य प्रसादः संजातो देह पाताव सानकः कृतार्थ एव विप्रेन्द्र न स भूयो विजायते। शरीर जमीन पर भूमिष्ठ हो जाता है, कंप होने लगता है, मन प्रसन्न होने लगता है, रोमांच हो जाता है।
देहादिपात के लक्षण सामने आने लगते हैं, देह हिलने लगती है, रोमांच करने लगती है, कृतार्थ होने लगती है। तब समझना चाहिए कि तुम कृतार्थ हो गए, तुम्हारा पुनर्जन्म नहीं होगा। दीक्षा के माध्यम से गुरु शिष्य को आध्यात्मिक ज्ञान और शक्ति प्रदान करते हैं, जो शिष्य को जीवन के सच्चे अर्थ को समझने और आत्म साक्षात्कार प्राप्त करने में सहायक होती है। दीक्षा से कुण्डलिनी जागरण होता है। कुंडलिनी के बारे में आपने बहुत कुछ पढ़ रखा है, सुन रखा है। दीक्षा से शिष्य के पूर्व जन्मों के कर्मों का नाश होता है। यही कर्म है जो उसकी आध्यात्मिक प्रगति में बाधा डालते हैं। गुरु शिष्य को हमेशा उसके अंतर जगत के माध्यम से मार्गदर्शन प्रदान करते रहते हैं। जब दीक्षा होती है तो साधक के शरीर पर इसका प्रभाव दिखना शुरू हो जाता है। धीरे धीरे गुरु हमारी सामर्थ्य के अनुसार शक्ति का वोल्टेज बढ़ाते हैं। साधक में जितनी सामर्थ्य होगी, दीक्षा से मिलने वाला वोल्टेज उतना ही होगा ताकि वो उस वोल्टेज को सहन कर सके। इसलिए योग्यता की बात होती है। यदि किसी साधक के शरीर में योग्यता नहीं है तो उसे उतना वोल्टेज नहीं मिलेगा जितना किसी और योग्य साधक को मिल रहा है, क्योंकि शरीर की क्षमता भी होनी चाहिए उस वोल्टेज को सहन करने की। धीरे धीरे वोल्टेज बढ़ता है। इसलिए तुरंत यदि किसी को कंप प्रस्वेद नहीं हो रहा तो यह नहीं मानना चाहिए कि दीक्षा नहीं हुई। दीक्षा हुई, लेकिन शरीर अभी उपयुक्त नहीं है उस हायर वोल्टेज को ग्रहण करने के लिए। उस हायर वोल्टेज से जो रिएक्शंस होंगे शरीर में, क्रियाएं होंगी, योग आसन प्राणायाम बंद लगेंगे, उनके लिए यदि साधक का शरीर तैयार नहीं है, साधक का तंत्रिका तंत्र तैयार नहीं है, तो क्रियाएं नहीं होंगी। साधना चलेगी, बढ़ेगी, लेकिन क्रियाएं नहीं होंगी, क्योंकि तंत्रिका तंत्र तैयार नहीं है, मन, बुद्धि, चित्त और अहंकार तैयार नहीं है। धीरे धीरे शरीर में जो अवांछनीय प्रकार का पदार्थ है वो हिलकर ढीला हो जाता है, ग्रंथियां विसर्जित होने लगती हैं, परमाणु भित्ति नष्ट होने लगते हैं, साधक नर्म और मुलायम होने लगता है, लोचदार होने लगता है। बॉडी जब हिलती है तो अनडिजायरेबल टाइप का जो मैटर होता है वो विसर्जित हो जाता है, जिसको हम प्रारब्ध की ऊर्जाएं कहते हैं, ग्रंथियां कहते हैं। जन्म जन्मांतर से हमारे मन में ग्रंथियां बन गई जो शरीर में परिलक्षित होती हैं, प्रकट होती हैं। इसलिए कुंडलिनी हमें हिलाती है, डुलाती है, शेक करती है, ताकि हमारे अंदर की ग्रंथियां विसर्जित हो जाए। शरीर की अग्नि उत्तेजित होती है, इसको योगाग्नि कहते हैं।
और इससे स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर के बीच में एक हार्मोनी क्रिएट होती है। अभी तो तीनों शरीर के बीच में कोई तालमेल ही नहीं है। मन कहीं और भग रहा है, चित्त कहीं और, बुद्धि कहीं और, अहंकार कहीं और, शरीर कहीं और, आत्मा कहीं और। तो तीनों प्रकार के शरीर स्थूल, सूक्ष्म और कारण एकाकार होने लगते हैं, संरेखित होने लगते हैं। जब दीक्षा प्राप्त हो जाती है और हम संसार में काम करते हैं तो हमें पता चलता है कि हम यहां क्यों आए हैं। हमारे अंदर से अवांछनीय चीजें विसर्जित होती चली जाती है, नए और बेहतर के निर्माण की भूमि तैयार होती है। हमारे अंदर की सेवा की शक्तियां बढ़ जाती है, तंत्रिका ऊर्जा तीव्र हो जाती है, जिससे हम सेवा में शक्ति के भंडार का उपयोग कर सकते हैं, जिसके बारे में हमने पहले कभी सोचा भी नहीं। हम उच्चतर आत्मा की आवाज के प्रति और सजग हो जाते हैं, संवेदनशील हो जाते हैं। हमारा मस्तिष्क हमारे अंतरात्मा की आवाज को भी डिकोड करने लगता है, ग्रहणशील हो जाता है। बहुत सारी चीजें हैं जो परिलक्षित होती हैं, जिनके बारे में समर्थ सदगुरु हमें बताते हैं। मैं बचपन में भी मैं था और जब मैं मरता हूं तब भी मैं ही रहता हूं। ऐसे ही हमारा उच्च स्व आत्मा हमारे अनेक अवतारों, अनेक योनियों के दौरान भी वही की वही रहता है, वो बदलता नहीं। जैसे बचपन से लेकर बुढ़ापे तक मेरा नाम बदलता नहीं, मेरा मूल व्यक्तित्व नहीं बदलता, ऐसे ही अनेक अवतारों की यात्राओं में भी मेरा उच्च स्व बदलता नहीं। और इस यात्रा में एक दिन वो आता है जब हमारे अंदर का वो अपरिवर्तनीय मैं बार बार की इस सीमा से आने जाने से स्वयं को मुक्त करना चाहता है, स्रोत की ओर लौटना चाहता है, जहां से वो मूल रूप से निकला था। धीरे धीरे हम अपने विस्तार को वापस अपने मूल की तरफ समेटने लगते हैं। चित्त की वृत्तियां बाहर से अंदर की ओर लौटने लगती है। वो स्रोत ही है जिसके माध्यम से ये जीवन हमें मिला और ऐसे अनेक जीवन, अनेक योनियां हमें मिली। नीचे के तल नष्ट होने लगते हैं, उच्च तल सामने आने लगते हैं। इसके आगे भी बहुत सारी बातें हैं जो बताई जाती हैं, लेकिन हमारे लिए इतनी ही बातें शायद हमारे इस अस्तित्व के साथ स्वीकार करने योग्य हैं। और जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे और भी बहुत सारे उद्घाटन हमारे सामने होंगे। जिस जिस योग्यता के साथ, जिस जिस स्तर पर हम पहुंचेंगे, उस उस स्तर के उद्घाटन रहस्य हमारे सामने खुलते चले जाएंगे। दीक्षा दीक्षा में आज इतना ही। आगे फिर इस विषय पर चर्चा करेंगे। जय श्री गुरुदेव।